हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? RAM JI ki PATHSHALA में आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। आप सब बहुत लंबे समय से, पिछले लगभग पाँच वर्ष से, और उसके साथ जैसे जैसे बीएड बीटीसी के बैचेस रिलीज़ हो रहे हैं, उसी के साथ साथ Primary Shishk Bharti या शिक्षक भर्ती या super tet आप कुछ भी कह सकते हैं, उनके अभ्यर्थियों की संख्या में लगातार इजाफा हो रहा है और सबकी आंखों में केवल एक ही सपना है कि कब शिक्षक भर्ती आए और हम कब सेलेक्ट हो जाएं। ठीक है, यूट्यूब पे भी बहुत सारे लोग हैं, अन्य जगह भी बहुत सारे लोग हैं जो आपको ये बात भी बताते रहते हैं कि भर्ती अब आ रही है, भर्ती तब आ रही है, ऐसा आ रहा है, वैसा आ रहा है, परंतु इन बातों में कुछ भी सत्यता नहीं है। ये केवल और केवल एक भ्रम को उत्पन्न करने का एक कारण मात्र है, जो आ, अपने स्वार्थ की सिद्धि के लिए भी हो सकता है या किसी अन्य कारण के लिए भी हो सकता है। RAM JI ki PATHSHALA कभी भी गलत जानकारी ना तो साझा करता है, ना ही कभी गलत जानकारी बताता है। ये बात आपको निश्चित रूप से अपने दिमाग में डाल लेनी चाहिए। आज मैं आपको एक ऐसे बात से रूबरू कराना चाहता हूं जिसका आपने जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते। ऐसी बात को आपको अपने दिमाग में रखना चाहिए। पहली बात, ये वीडियो छोटी सी अब से दो तीन अब से दो तीन मिनट की होने वाली है। धैर्य से आप लोग सुनिए और अगर संभव हो तो उसको अधिक से अधिक शेयर करने का प्रयास कीजिए। आपकी शिक्षक भर्ती के बारे में आ, हर बार क्या होता है कि ये बात आता है कि अब आएगी भर्ती, 2022 पूरा निकल गया कि भर्ती निकलेगी, 2023 अब इस उम्मीद से आगे बढ़ रहा है कि अगले महीने भर्ती, उसके बाद भर्ती, तब भर्ती, यूं भर्ती, त्यों भर्ती, ये सब चीज़ें आ रही हैं। यूपी में इतना बुरा हाल है आप सोच नहीं सकते। या तो भर्ती प्रक्रियाएं चल नहीं रही हैं, भर्ती प्रक्रियाएं चल रही हैं, परीक्षाएं हो रही हैं तो वो परीक्षाएं ढंग से नहीं हो पा रही हैं, शुचिता से नहीं हो पा रही हैं, उनमें धांधली इतने बड़े स्तर पर हो रही है कि कोई भी उसकी सुध लेने वाला नहीं है। पूरे के पूरे यूपी में जितने भी शिक्षक लोग हैं वो चुप्पी साध के बैठे हैं, किसी की हिम्मत नहीं है कि वो एक बार ये बोल दे कि भाई भर्ती प्रक्रियाओं में गड़बड़ियां हो रही हैं, आप गलत तरीके से चयन कर रहे हैं या कुछ भी हो रहा है। ऐसा कोई भी कहने सुनने वाला कहीं भी नहीं है। सबको बस अपने स्वार्थ की सिद्धि करनी है। आज आप देखिए विधानसभा का सत्र चल रहा है और विधानसभा के सत्र में जो आपके बेसिक शिक्षा मंत्री हैं जिनका नाम है श्रीमान संदीप सिंह जी, आप यहां पर एक कटिंग देखिए, मैं आपको दिखाता हूं, इसको ध्यान से आप देखने का प्रयास कीजिए। इसमें उन्होंने स्पष्ट कह दिया है कि भर्ती कोई नहीं आ रही है, स्पष्ट कह दिया कि भर्ती नहीं आ रही है, और वो भर्ती क्यों नहीं आ रही है वो रीजन आपको यहां पता नहीं मिलेगा, पूरे यूट्यूब पे आपको वो रीजन पता नहीं लगेगा। अब मैं उसके बाद उसका कारण बताऊंगा, ठोस सबूत के भर्तियां क्यों नहीं आ रही हैं और क्यों ये सब चीजें हो रही हैं। आप ध्यान से सुनिए क्या लिख रहे हैं कि विधानसभा में जो बेसिक शिक्षा मंत्री हैं स्वतंत्र प्रभार श्रीमान संदीप सिंह जी, उन्होंने कहा कि जूनियर Primary पाठशालाओं में सहायक अध्यापक के इक्यावन हजार चार सौ बयालीस पद रिक्त हैं। टीईटी उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के लिए जो टेट जिन्होंने पास कर लिया है उन कैंडिडेट्स के लिए नए पदों का सृजन कर शिक्षक भर्ती परीक्षा कराने का कोई प्रस्ताव या प्रक्रिया विचाराधीन नहीं है। ठीक है, हमको हमको यहाँ पे रुकना चाहिए। उन्होंने स्पष्ट कह दिया है कि भाई नए बच्चों के लिए जिन्होंने टेट पास कर रखा है उनके लिए हम कोई नए पदों का सृजन कर रहे हों या कुछ कर रहे हों, ये बात ये बात घुमा फिरा के हर बार बोलते हैं कि भाई इतने हज़ार पद हैं हमारे पास, बट हम क्या करेंगे, हम भर्ती नहीं देंगे, ना ही तो कोई प्रक्रिया विचाराधीन है, कोई भी डिस्कशन इस पर नहीं हो रहा है, यानी कि कोई भर्ती का अभी कोई भविष्य में दिखने को नहीं मिलने वाली है। ये क्वेश्चन किया था चित्रकूट में कोई, इनकी सब बातें जो भी है ना, ये हमको राजनीति से कोई मतलब नहीं है। जब नई भर्तियां नहीं हो रही हैं तो लगातार युवाओं को डीएलएड क्यों कराया जा रहा है, ये बातें पूछी जा रही हैं विधायक, जो सपा के विधायक हैं। पंद्रह लाख युवा डीएल डीएलएड कर चुके हैं, इनमें से पांच लाख टीईटी उत्तीर्ण हैं। यदि शिक्षा मित्रों के सारे शिक्षा व्यवस्था चलानी है तो उनके उनका मानदेय क्यों नहीं बढ़ाया जा रहा है और क्यों नई भर्ती नहीं आ रही है, ये बात सब पूछी जा रही है। यानी कि ये बात पूरी की पूरी स्पष्ट कर दी गई है कि भर्ती जो है ना, वो भर्ती के सपने आप देख रहे हैं, वो भर्ती भूतो न भविष्यति जैसी स्थिति में है। यानी कि ये तो मैंने थोड़ा सा अलग अजीब बोल दिया कि वो आपको कहीं भी दिखाने नहीं दे रही है, कहीं भी दिखाई नहीं देगी आपको भर्ती, भविष्य में कहीं भी उसका रास्ता नहीं दिख रहा। अगर आपको लग रहा है दो हज़ार तेईस में अब आ जाएगी तब आ जाएगी, कुछ नहीं कहा जा सकता। हाँ, दो हज़ार चौबीस में चुनाव है, उससे पहले ये भर्ती प्रकट हो जाए तो उसका तो क्या ही कहना। अब अब जो ये है, ये ये आप सोचिए कि हर साल क्या हो रहा है कि टीचर्स जो हैं वो रिटायर हो रहे हैं, ठीक है, प्रमोशन हो रहे हैं टीचर्स के, ये हो रहा है वो हो रहा है, ठीक है, पद निश्चित रूप से खाली हैं, विद्यालयों में पद जो है निश्चित रूप से खाली हैं। अब आप कहोगे कि पद निश्चित रूप से खाली हैं तो फिर ये भर क्यों नहीं रहे हैं, वैकेंसी क्यों नहीं निकाल रहे हैं, वो मैं दिखा देता हूँ। आप देखिए यहाँ पर, आप यहाँ पर देखिए ध्यान से, है ना, ये पत्र देखिए, ऑफलाइन भर्ती निकली है टीचर्स की। किसकी? ऑफलाइन भर्ती निकली है टीचर्स की। कहां पे आप देख सकते हैं, अलग-अलग जिलों में, ठीक है। ये मेरे पास मुजफ्फरनगर जिले का है, है ना, मुजफ्फरनगर जिले का बेसिक शिक्षा अधिकारी जो हैं वो बेसिक बीएसए दफ्तर से ही नियुक्ति होती है, जो सहायक अध्यापक होते हैं वहां पे सहायक रसोईया चपरासी के साथ मिला के टीचर्स की भर्ती निकाल दी गई है। पूरा आपको पर्चा दिख रहा होगा इसमें। और ये ये किस आधार पर है? ये जो भर्ती है वो आपकी आधार है उसका पूर्णकालिक, पूर्णकालिक टीचर कहा जा रहा है। महिलाओं को स्पेशली भर्ती किया जा रहा है और पूर्णकालिक टीचर है किसकी? सामाजिक विज्ञान की है, हिंदी, अंग्रेजी और स्काउट गाइड इत्यादि, इनके कला विज्ञान वर्ग, मतलब सभी की भर्तियां लगभग यहां पर हैं। सभी प्रकार के टीचर ये भर्ती कर रहे हैं जिलेवार, चुपचाप ढंग से ऑफलाइन फॉर्म निकाल करके, यानी कि वैकेंसीज हैं, इनको जरूरत पड़ रही है, परंतु क्या कर रहे हैं कि उस चीज को ऑफलाइन, ऑफलाइन रहेगा तो कुछ ही लोगों की नजर पड़ेगी, ऑनलाइन फॉर्म निकालेंगे तो बवाल मचेगा। तो ऑफलाइन वैकेंसी जो निकल रही है वो अपनी यहां से पूर्ति कर रहे हैं और अपनी पूर्ति कर रहे हैं, तो आपकी भर्ती की कोई चिंता है ही नहीं है।
ये समझ सकते हैं आप, ये काला सच है और शर्म आनी चाहिए। मैं सच बोलता हूँ, शर्म आनी चाहिए। हालांकि ये चीज़ मुझे बोलनी नहीं चाहिए पर मैं फिर बोल रहा हूँ, शर्म आनी चाहिए उन सभी शिक्षकों को जो बच्चों के साथ मिलकर खड़े नहीं होते हैं। मैं, हमने, हमने पहले प्रयास किया, यूपी पुलिस की भर्ती के लिए प्रयास करते रहते हैं, सब करते रहते हैं, परंतु कोई सुनने वाला नहीं है। सबको अपने स्वार्थ की सिद्धि करनी है। अपने स्वार्थ की सिद्धि करना जरूरी है, कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। आप बच्चों का भविष्य तो देखिए ना, आप, आप इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे हैं, आपको बनाने वाले बच्चे हैं, पर कोई भी कहने सुनने वाला यहाँ पर नहीं है। क्या ही कहूँ मैं भी आपसे और क्या ही आप समझेंगे। जय हिंद, जय भारत।